दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बहुलक ज्ञात करना सीखेंगे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि बहुलक ज्ञात करने के लिए आपसे तीन तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक बार मैं फिर से बोल देता हूं कि बहुलक निकालने के लिए जब भी आपसे प्रश्न पूछा जाएगा तो वो प्रश्न केवल तीन तरह से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो सबसे पहला तरीका क्या होगा प्रश्न पूछने का, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए, ये सबसे पहला तरीका है, इतना दूर आप जो आपको दिख रहा है ये पहला तरीका है बहुलक ज्ञात करने के लिए। तो आपको कैसे पूछा जाएगा, आपको ऐसे ही संख्या दे दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो ये तो हो गया पहला तरीका प्रश्न पूछने का, ठीक है। देखिए ये दूसरा तरीका है, आपको ऐसे ही सारणी दे दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा बहुलक ज्ञात कीजिए। अब देखिए तीसरा तरीका क्या है, तो ये देखिए तीसरा तरीका है, आपको ऐसे ही कहा जाएगा बहुलक ज्ञात करने के लिए और यहाँ पे सारणी दे दिया जाएगा। लेकिन इस सारणी में और इस सारणी में फ़र्क है। देखिए इसमें सब एक एक संख्या है, लेकिन इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए दो दो संख्या है, दो दो संख्या है, ठीक है ना। तो इसका, इसको हम कहते हैं वर्ग अंतराल। तो अगर आप लोग इस तरह के सारणी का बहुलक निकालना सीखना चाहते हैं तो इस पर मैंने वीडियो पहले ही बना दिया है, तो इस वीडियो का लिंक मैं यहाँ पे ऊपर दे दूंगा, आप इसको देख करके ये वाला समझ सकते हैं। यानी कि ऐसे सवालों को बहुलक निकालने के लिए आप वो वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग केवल इन दोनों को समझेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस क्वेश्चन को समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको समझना होगा कि बहुलक होता क्या है, ठीक है। तो मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा। जो संख्या सबसे अधिक बार आता है वही संख्या बहुलक कहलाता है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे देखिए ढेर सारा संख्या दिया गया है और आपको बोला गया है बहुलक ज्ञात कीजिए। आंकड़ा का मतलब संख्या होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे संख्या दिया गया है, आपको बहुलक ज्ञात करना है। तो देखिए सबसे ज़्यादा बार संख्या कौन आया है, वही बहुलक हो जाएगा। तो देखिए इसमें तीन यहाँ पे आया है, तीन यहाँ पे, बस यानी कि तीन दो बार आया है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि समझने में आसानी हो। तीन कितनी बार आया है, दो बार आया है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं पाँच, तो पाँच कितनी बार आया है, एक दो तीन चार, पाँच कितनी बार आ गया है, चार बार। तो मैं यहाँ पे इस तरह से लिख देता हूँ। उसके बाद हम देखते हैं ये हो गया। अब देखिए छः, तो छः तो केवल एक ही है, छः एक बार आया है। तो इसमें सबसे अधिक बार कौन आया है, तो देखिए पाँच सबसे अधिक बार आया है, चार बार आया है, यानी कि पाँच ही क्या हो जाएगा, बहुलक हो जाएगा। देखिए पाँच सबसे अधिक बार दिखाई दे रहा है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे बहुलक बराबर पाँच, क्योंकि पाँच जो है सबसे अधिक बार आया है, तो ये आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग इस दूसरे क्वेश्चन में देखते हैं। तो इसका बहुलक ज्ञात करना है, तो बिल्कुल वैसे ही ज्ञात करिए। तो देखिए दो कितनी बार आया है, एक, तो दो एक ही बार आया है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दो कितनी बार आया है, दो आया है एक बार, ठीक है ना। उसके बाद देखते हैं चार कितनी बार आया है, तो चार एक बार आया है, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, यानी कि चार आ गया है पाँच बार, ठीक है। उसके बाद तीन है, देखिए तो तीन एक बार आ गया, दो बार, तीन बार, चार बार, तो तीन आया है चार बार। अब देखिए इसमें कोई संख्या बच नहीं रहा है, ठीक है। तो सबसे अधिक बार कौन आया है? देखिए चार पाँच बार आया है, यानी कि यही चार जो होगा बहुलक होगा। तो लिखेंगे बहुलक बराबर क्या, चार, तो यही हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। देखिए कितना सिंपल है। तो चलिए अब हम लोग दूसरे प्रकार के क्वेश्चन को हल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये सारणी वाला है, इसमें आपको बोला गया है कि बहुलक ज्ञात कीजिए। तो ये सारणी वाला हम लोग बहुलक कैसे ज्ञात करेंगे, तो ध्यान से देखिए, ये भी बिल्कुल सिंपल है। अब इसमें देखिए आपको बारंबारता लिखा दिख रहा होगा, ये बारंबारता, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस बारंबारता के लाइन में जो भी संख्या दिख रहा है हमें सबसे बड़ी संख्या खोजना है सबसे पहले। तो देखिए बारंबारता के लाइन में ये सभी संख्या दिया गया है दस, सात, ग्यारह, पंद्रह और दो। तो इन सभी में सबसे बड़ा क्या है, सबसे बड़ा है पंद्रह, ठीक है। अब पंद्रह के ऊपर जो संख्या रहेगा ना वही बहुलक हो जाएगा, ठीक है। तो पंद्रह के ऊपर क्या है, आठ है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे बहुलक बराबर, बहुलक बराबर क्या हो जाएगा, आठ। तो यही हमारा हो जाएगा आंसर। चलिए अब हम लोग इस क्वेश्चन में देखते हैं। तो बारंबारता ये है, इसके लाइन में देखिए ये सभी संख्या है, तो सबसे बड़ी संख्या क्या है, सबसे बड़ी संख्या दस है, तो दस के जस्ट ऊपर क्या है, पाँच, यानी कि बहुलक क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो यही हो जाएगा आंसर। चलिए अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ। तो ये रहा सवाल, ठीक है। तो ये आपको जो संख्याएं दिख रही है आपको इसका बहुलक ज्ञात करके कमेंट में बताना है।